नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu GK centre पर। मैं राकेश कुमार राय, किरण पब्लिकेशन एसएससी सामान्य अध्ययन से जीव विज्ञान से तीस प्रश्न लेकर आया हूँ, जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। फुल डिटेल में आपको बताऊंगा, इसको देख के आप जाइएगा। तो चलिए इसको देखते हैं। सामान्य विज्ञान से आने वाले प्रश्न ये सभी परीक्षाओं के लिए है, जैसे आपका SSC CGL, SSC JSSC, BPSC, JSSC, police, जितने भी तरह की परीक्षाएं हैं सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए पूरा वीडियो देखते हैं। पहला है आपका कि हमारे दांत और अस्थियां आमतौर पर किससे बनते हैं। हमारे दांत और अस्थियां आमतौर पर किससे बनते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ट्राई कैल्शियम फास्फेट से। हमारे दांत और अस्थियां आमतौर पर ट्राई कैल्शियम फास्फेट से बनते हैं और फ्लूओरिन तत्व के कारण दांतों की विकृति होती है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए सारे एसएससी में पूछे गए सवा-, सवाल हैं। दिल्ली पुलिस एसआई परीक्षा में पूछा गया है। एड्स वायरस क्या होता है? एड्स वायरस क्या होता है? तो देखिए एड्स वायरस जो है, ठीक है, एड्स वायरस ये होता है दोहरी सूची डीएनए, दोहरी सूची डीएनए। इसमें आप देख सकते हैं, ये भी परीक्षा में पूछा गया सवाल है। इनकम टैक्स वगैरह सब में पूछा गया है। यानी अमेरिका के न्यूयॉर्क और सान, एक जरा इसको मैं क्वेश्चन ले आता हूँ, एड्स वायरस वाला। अमेरिका के न्यूयॉर्क और सैन फ्रांसिस्को नगरों से उन्नीस सौ इक्यासी में सर्वप्रथम एड्स की सूचना मिली। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में एड्स के रोगियों से उसके कारणात्मक वायरस को अलग किया गया। इसके बाद इसे उन्नीस सौ छियासी में एचआईवी का नाम दिया गया। और एड्स का पूरा नाम है एक्वायर्ड इम्यून डिफिशिएंसी सिंड्रोम, याद रखिएगा। यह एचआईवी का कारण होता है। यह एक रिट्रोवायरल बीमारी है। वायरस में प्रोटीन के अतिरिक्त आनुवांशिक पदार्थ भी होता है जो आरएनए तथा डीएनए से डीएनए हो सकता है। वायरस के अंदर प्रोटीन और इसका आनुवांशिक पदार्थ संक्रामक होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रुधिर वर्ग विश्वव्यापी आदाता यानी यूनिवर्सल रिसिपिएंट कहा जाता है? देखिए यूनिवर्सल रिसिपिएंट जो है वो है आपका ए बी, ठीक है। ए बी क्या है? यूनिवर्सल रिसिपिएंट। और ओ क्या है? ओ जो है वो होता है आपका डोनर, याद रखिएगा। रक्त समूह ए बी को सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता कहते हैं क्योंकि इसमें कोई एंटीबॉडी नहीं होता। और इस ये जो रक्त है, इस रक्त वाले वर्ग वाले प्राप्तकर्ता के शरीर में किसी भी वर्ग के रक्त का, को रक्त को आप चढ़ा सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, सारे परीक्षा में पूछे गए सवाल हैं।
अगला सवाल है, सेक्स हार्मोन का पता किसने लगाया? तो देखिए सेक्स हार्मोन का पता लगाया था, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन टू, यूजिन स्टीनेक ने। ठीक है, यूजिन स्टीनेक ने सेक्स हार्मोन का पता लगाया था। इसको डिटेल में थोड़ा जान लीजिए कि सेक्स हार्मोन का पता यूजिन स्टिक ने, स्टीनेक ने लगाया था और लिंग हार्मोन पेशियों तथा हड्डियों के परिवर्धन, बाह्यलिंग बालों के बालों के आने का प्रतिमान एवं मौन आचरण का नियंत्रण करते हैं। ये हार्मोन मुख्यतः नर हार्मोन एंड्रोजन्स तथा मादा एस्ट्रोजन होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सारे पूछे गए सवाल हैं। निम्नलिखित में से वे रक्त कणिकाएं कौन सी हैं जो रोगों का प्रतिरोध करने में सहायता करती हैं? तो देखिए रोगों का प्रतिरोध जो करती हैं उसको कहा जाता है व्हाइट ब्लड सेल यानी डब्ल्यू बी सी, याद रखिएगा। श्वेत रक्त कणिकाएं विशेष रुधिर कणिकाएं होती हैं जो कि शरीर के किसी रोग से संक्रमित होने पर उस विशेष संक्रमित स्थल पर पहुंचकर हानिकारक जीवाणु, विषाणु, कवकों इत्यादि का भक्षण करके शरीर को संक्रमण से सुरक्षा प्रदान करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मानव शरीर में निम्नलिखित में से किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो मानव शरीर में जो हड्डी लंबी होती है उसको कहते हैं आप, यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा जांघ की हड्डी यानी फीमर बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? फीमर, याद रखिएगा। ठीक है, ये सबसे लंबी होती है। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर है जो जांघ में पाई जाती है। और सबसे छोटी हड्डी स्टेपिज है जो मनुष्य के कान में पाई जाती है, मध्य कान में। जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता है? जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन टू, तंत्रिका में। जंतु के शरीर के मस्तिष्क यानी ब्रेन में मेरुरज्जु तथा तंत्रिका तंत्रिका ऊतक के बने होते हैं। तंत्रिकाएं तंत्रिका ऊतक के बने होते हैं। जन्म के बाद मानव के तंत्रिका ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता, इसको याद रखिएगा। जब आंख में धूल जाती है तो उसका कौन सा अंग सूज जाता है और गुलाबी हो जाता है? तो देखिए जब आंख में धूल जाती है तो उसका नेत्र स्लैंड, ठीक है, नेत्र स्लैंड यानी नेत्र श्लेष्मा जिसको बोलते हैं, ये जो है, ठीक है, ये सूज जाती है और गुलाबी हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पाचन प्रक्रम में किस, किससे सहायता मिलता है? तो देखिए पाचन प्रक्रम में जो सहायता मिलता है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन एक, एंजाइम से। एंजाइम प्रमुख रूप से प्रोटीन होते हैं। एंजाइम एक कार्बनिक पदार्थ है जो कि एक रासायनिक अभिक्रिया को दस गुना बढ़ा सकता है। पाचन प्रक्रम में एंजाइम से सहायता मिलती है। सबसे ज़्यादा एंजाइम रूबिस्को में है। एंजाइम जैविक उत्प्रेरक होते हैं, इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सारे एसएससी में पूछे गए सवाल हैं, इसको आप देखिएगा। सवाल एक ही बनता है सारे परीक्षाओं में, जीके जीएस सेम होता है। चलिए, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तो मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका जो है वो है आपका ऑप्शन एक, तंत्रिका कोशिका। चलिए आगे बढ़ते हैं।
थोड़ा सा तंत्रिका कोशिका के बारे में बता दूं कि मानव शरीर का वह तंत्र जो सोचने, समझने तथा किसी जीव चीज़ को याद रखने के साथ ही शरीर के विभिन्न अंगों के कार्य में सामंजस्य तथा संतुलन स्थापित करने का कार्य करता है, जो तंत्रिका तंत्र कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। खाद्य प्रोटीन के दो सबसे समृद्ध स्रोत कौन से हैं? तो सबसे दो सबसे समृद्ध स्रोत जो है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, ऑप्शन तीन सोयाबीन और मूंगफली। प्रोटीन की मात्रा इसमें ज़्यादा होता है। सोयाबीन में तैंतालीस दशमलव दो प्रतिशत प्रोटीन होता है, मूंगफली में पच्चीस प्रतिशत से अधिक प्रोटीन होता है। और दूध जो गाय का होता है उसमें तीन दशमलव चार प्रतिशत, और दूध जो भैंस का होता है उसमें पाँच दशमलव नौ प्रतिशत प्रोटीन, और स्त्री का दूध में एक दशमलव सात प्रतिशत प्रोटीन, भेड़ का दूध में छः दशमलव सात प्रतिशत प्रोटीन, मांस में होता है आठ से अठारह दशमलव आठ दशमलव अठारह प्रतिशत प्रोटीन, और अंडा में तेरह प्रतिशत प्रोटीन और दाल में चौबीस प्रतिशत प्रोटीन होता है। याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। श्वसन, श्वसन याद रखिएगा कि श्वसन क्या है। तो श्वसन ऑक्सीकरण कहलाता है। प्रत्येक जीव को जीवित रहने हेतु ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, क्योंकि ऑक्सीजन ही कार्बनिक भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण या विघटन करके ऊर्जा प्रदान करते हैं। तो भोज्य पदार्थों के ऑक्सीकरण की यह प्रक्रिया श्वसन कहलाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो जब हम कोई छिली हुई सब्जी को धोते हैं तो उसमें जो विटामिन होता है वो विटामिन सी निकल जाता है, ठीक है। और विटामिन को एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं, विटामिन सी को, यानी इस विटामिन को एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, और ये सिट्रस फलों में पाया जाता है। चौदह नंबर सवाल देखते हैं। मानव हृदय में कक्षों की संख्या कितनी है, चैम्बर्स की? तो देखिए मानव हृदय में जो कक्ष हैं वो चार होते हैं, ठीक है। मानव हृदय में कक्षों की संख्या चार है और इसमें दायां और बायां आलिंद तथा दायां और बायां निलय कहलाते हैं। Right and left auricle and right and left ventricle. चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से सबसे मीठी शर्करा कौन सी है? तो सबसे मीठी शर्करा जो है वो है आपका ऑप्शन तीन, फ्रुक्टोज, ठीक है। फ्रुक्टोज जो है ये सबसे मीठी शर्करा है। कार्बोहाइड्रेट को चार भागों में बांटा गया है, कौन कौन से जान लीजिए, मोनोसेक्राइड, डाइसेक्राइड, पॉलीसेक्राइड तथा ओलिगोसेक्राइड, ठीक है। फ्रुक्टोज एक मोनोसेक्राइड शर्करा है जो कि प्रकृति में सबसे मीठी शर्करा है। इसका फल शर्करा भी कहते हैं, इसको फल शर्करा भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो देखिए विटामिन ई जो है ये महत्वपूर्ण है आपके लिंग ग्रंथियों को समान क्रिया में रखने में। विटामिन ई का रासायनिक नाम टोकोफेरोल होता है और यह वसा में विलय विटामिन है। इस विटामिन को प्रजनन विटामिन भी कहते हैं क्योंकि यह जनन क्रियाओं के लिए आवश्यक होता है। विटामिन ई लिंग ग्रंथियों के समान स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। इसका प्रमुख स्रोत होता है आपका अंकुरित दानों जैसे गेहूं, चना, मटर, हरी पत्तेदार सब्जी तथा मांस में भी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। यह लिंग ग्रंथियां सामान्यतः क्रिया में विशेषतः महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मधुमक्खी पालन को कहते हैं, तो देखिए मधुमक्खी पालन को कहते हैं आपका ऑप्शन टू एपीकल्चर। मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मानव शरीर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर क्या होता है? तो देखिए मानव शरीर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर जो होता है वो 180 से 200 एम जी परसेंट होता है। ठीक है, मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर 100 से 200 एम जी परसेंट होता है। इसका स्तर 200 एम जी परसेंट से ज़्यादा हो जाता है तो यह धमनियों पर जमा होने लगता है और इसे इसे एथेरोस्क्लेरोसिस कहते हैं। याद रखिएगा। मानव रुधिर का पीएच मान कितना है? तो देखिए मानव रुधिर का पीएच मान जो होता है वो होता है आपका सात दशमलव चार। इसको याद रखिए, इसका सात दशमलव चार। स्वस्थ मनुष्य में लगभग पाँच से छः लीटर दूध रुधिर होता है, यानी ब्लड होता है, और यह एक तरल संयोजी ऊतक होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि निम्नलिखित में से कौन सी है? तो शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि जो है वो है आपका ऑप्शन एक अवटु थायराइड, अवटु थायराइड। चलिए शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि अवटु यानी थायराइड ग्रंथि है और थायराइड ग्रंथि श्वास नली के दोनों ओर स्थित दो पालियों से बनी होती है। दोनों पालियां संयोजी ऊतक के पतली जो होता है पल्ली नुमा इस्तेमाल से जुड़ी होती है और प्रत्येक थायराइड ग्रंथि, ठीक है, आपका पुटकों और भरण ऊतकों की बनी होती है। प्रत्येक थायराइड पुटक एक गुहा को घेरे पुटक कोशिकाओं से निर्मित होता है। चलिए आज का ये बीस सवाल आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, और इस तरह का अगर और आप वीडियो देखना चाहते हैं जो फुल फुल डिटेल में हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।